तो कुछ वैरायटी ऐसी है नेपियर के अंदर जो गाय के कैल्शियम और मिनरल ड्रेन कर जाती है, तो वो तीन साल के बाद पता चलेगा कि हानि हो गई, तो गाय सिकुड़ जाएगी, इनफर्टिलिटी आएगी, बहुत सारे इश्यू होंगे। और ये वाला नेपियर हम पिछले डेढ़ सालों से खिला रहे हैं, हमने पिछले डेढ़ सालों से सूखा चारा नहीं दिया है। तो हम अभी कुट्टी नहीं करते, कुट्टी करने का चाफ कटिंग का हमारा खर्चा था पर डे हर हर दिन का तीन हजार रुपया, अठारह सौ लेबर और बारह सौ डीजल। तो ये इतना जूसी हो गया कि गाय पूरा पूरा ही खा जाती है। तो बिल्कुल ये नेपियर और बाउंड्री पे मोरिंगा, ये दोनों का समन्वय करिए, गजब के परिणाम मिलेंगे। सूखा चारे का खर्चा भी चला जाएगा, गाय का स्वास्थ्य भी बदलेगा और इम्पोर्टेंट है साथ में आप जो भी थोड़ा बहुत कॉन्सेंट्रेट फीड दे रहे वो बैलेंस फॉर्म में हो।
मतलब हरे चारे सूखे चारे का विकल्प है ये, और इसी से काम चल जाता है।
बिल्कुल बहुत अच्छे से चल रहा है और हम कंटिन्यू डेढ़ साल से खिला रहे, कोई दिक्कत नहीं है। बस मैंने बताया उतना ही ध्यान रखना है, आंख बंद करके कोई भी मार्केट में से नेपियर की वैरायटी उठा के ला करके लगा दी और तीन साल के बाद पता चलेगा कि हानि हो गई, ऐसा नहीं करना। प्रॉपर ये गांठें हम निःशुल्क देंगे, अलग-अलग राज्यों में से कहाँ से उपलब्ध होगी वो भी बताएंगे। बस हमारी एक ही रिक्वेस्ट है, जैसे गौ कृपा अमृतम निःशुल्क अभियान है, वैसे ही ये गांठों का हमारा निःशुल्क अभियान होना चाहिए कि हम यहाँ से निःशुल्क देंगे, आप भी डेवलप करके दूसरे किसानों को निःशुल्क देंगे। पूरी चेन किसान किसान की मदद करेगा, ग्वाले ग्वाले की मदद करेगा और हम स्वाभिमान से खड़े होंगे।
नमस्कार दोस्तों, नेपियर घास के बारे में किसानों को बहुत सारी जानकारी मिलती है सोशल मीडिया पे, लेकिन गोपाल भाई का कहना है कि नेपियर घास की कुछ ही वैरायटी हैं जो पशुओं के लिए लाभकारी और विशेषकर देसी गाय के लिए लाभकारी है, नहीं तो बाकी की वैरायटी से नुकसान होता है फायदे की जगह। जबकि नेपियर घास को हरे चारे का बहुत अच्छा विकल्प बताया जाता है, परंतु ये विकल्प देसी गाय के लिए ज्यादा लाभकारी नहीं है। कुछ वैरायटी है जिनका फायदा, कौन सी वैरायटी है इसके बारे में बताएंगे। और पीछे ये नेपियर घास लगा हुआ है, इन्होंने कुछ सिलेक्शन किया, लंबी रिसर्च के बाद ये पाया कि केवल तीन चार वैरायटी है जो देसी गाय के लिए अच्छी है। कौन सी है, क्या तकनीकी कारण है जिससे नुकसान होता है, क्या है इस वैरायटी में जिससे फायदा होता है, पूरी जानकारी लेंगे। गोपाल भाई गुजरात के अहमदाबाद के रहने वाले हैं और सात सौ से ज्यादा गोवंश इनके पास है, देसी गाय है गिर नस्ल की, और सारी गाय हष्ट पुष्ट है, तंदुरुस्त है और उनको ये हरा चारा खिलाते हैं नेपियर वाला। परंतु लंबे रिसर्च के बाद पता चला कि ये वाला ही फायदेमंद है। क्यों है, कैसे है, चलिए इन्हीं से जानते हैं। Technical Farming चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नमस्कार जी गोपाल भाई, आप नेपियर के बारे में ऐसी जानकारी किसानों को देने वाले हैं जो बेहद काम की है, बताइए क्या है।
नमस्कार भाई साहब। बिल्कुल, आप मेरे पीछे देख सकते हैं, देखिए ये वैरायटी अलग है, ये वैरायटी अलग है, ये वैरायटी अलग है, ये वैरायटी अलग है और वो वैरायटी अलग है। आप सबके कलर एक से दिखेंगे आपको। तो मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि किसान भ्रमित हो रहा है क्योंकि कौन सी भी वैरायटी कौन से भी नाम से बिक रही है। तो कुछ वैरायटी ऐसी है नेपियर के अंदर जो गाय के कैल्शियम और मिनरल ड्रेन कर जाती है, तो वो तीन साल के बाद पता चलेगा कि हानि हो गई, तो गाय सिकुड़ जाएगी, इनफर्टिलिटी आएगी, बहुत सारे इश्यू होंगे। लेकिन कुछ वैरायटी ऐसी है कि जिसके अंदर ये परिणाम कम है, तो कौन से स्टेज पे खिलाना, देखिए ये एक ही तरह की कंडीशन है, एक ही समय पे पानी दिया है, तो सबकी साइज भी अलग है, तो प्रोडक्शन भी हम अलग-अलग देखते हैं, न्यूट्रिशन वैल्यू भी अलग-अलग समय पे देखते हैं। तो नेपियर को हमेशा चालीस दिन से पहले खिलाया तो उसके अंदर ऑक्सलेट बहुत ज्यादा रहता है, तो चालीस से सत्तर दिन बेस्ट पीरियड है उसका खिलाने का। और कौन सी वेरायटी खिलाना वो भी बहुत मैटर करता है। तो ये वेरायटी हमने लंबा रिसर्च किया हुआ है, गाय को खिलाया है, वैज्ञानिक पक्ष भी हमने देखा हुआ है कि इसके अंदर प्रोटीन का वैल्यू क्या आ रहा है, शुगर का कंटेंट क्या आ रहा है, फाइबर कितना है, डाइजेस्टिव फाइबर कितना है, ये सारा चीज अभ्यास करने का विषय है। तो हम कभी भी हवा में चर्चा करने में बिलीव नहीं करते हैं। और ये वाला नेपियर हम पिछले डेढ़ सालों से खिला रहे हैं, हमने पिछले डेढ़ सालों से सूखा चारा नहीं दिया है। सूखा चारा दस से सोलह रुपए किलो है और ये पचास पैसे किलो घर पे पड़ेगा। आपको अगर किसान ने खुद काटा, खुद मेहनत करा तो पच्चीस पैसे किलो पड़ेगा। तो आप बाउंड्री पे इस प्रकार के घास लगा दीजिए और मोरिंगा लगा दीजिए, तो गाय ऑलमोस्ट फ्री का चारा मिलेगा आपको। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ये वाली वैरायटी खिला के सूखा चारा बंद कैसे हो गया? तो इसके अंदर इतनी मात्रा में फाइबर है कि जुगाली हो जाती है। सूखा का काम मेन जुगाली करना और पेट भरना है, तो इससे हो जाता है। दूसरा, इसी नेपियर को गौ कृपा अमृतम और गोबर से नरिश करना जरूरी है। तो गोबर का स्लरी, देशी गाय का गोबर अंदर गया और हमारा गौ कृपा अमृतम के साथ इसको नरिश किया, तो इस नेपियर के अंदर पहले चार छह से लेकर नौ टका प्रोटीन आता था ड्राई मैटर में, वो चला गया चौदह से पंद्रह टका। तो खुद ने अपनी क्षमता बढ़ाई जब उसको अच्छा वातावरण मिला। फिर इसी नेपियर के अंदर 2.5% शुगर कंटेंट आते थे ड्राई मैटर में, वो चला गया है 5.5, वर्ल्ड का हाईएस्ट इन नेपियर, और ड्राई मैटर के अंदर, और ये जूसी बन गया। तो हम अभी कुट्टी नहीं करते, कुट्टी करने का चाफ कटिंग का हमारा खर्चा था पर डे हर हर दिन का तीन हजार रुपये, अठारह सौ लेबर और बारह सौ डीजल। तो ये इतना जूसी हो गया कि गाय पूरा पूरा ही खा जाती है, तो वो खर्चा हो गया बंद। नीचे कुछ गिरा उसका बिगाड़ हुआ, वो कैलकुलेट किया तो पचास रुपए का बिगड़ता है। तो जब गाय पूरा पूरा नेपियर खाती है, आप देख सकते हैं कि हमारी गाय कैसे पूरा खाती है। और जब गाय पूरा खाती है तो मुंह में अस्सी लीटर से सवा सौ लीटर लार बन के पेट में जानी चाहिए, तो वो बनने लगा, तो बॉडी अल्कलाइन रहने लगा, तो अपने आप गाय का स्वास्थ्य बदल गया। और नेपियर के ऊपर ज्यादा कांटे भी नहीं होने चाहिए, तो कांटे भी इसमें नहीं है, तो लेबर आराम से काट लेता है, गाय को खाने में कोई ज्यादा दिक्कत नहीं होती है, वो बहुत सरलता से खाती। तो हमारे दस महीने के दूध पीते बच्चे भी एक इंच मोटा घास विदाउट चाफ कटिंग सरलता से खा लेते हैं। आइए मैं कुछ वैरायटी दिखाता हूँ। इसमें देखिए, ये हमने गौ कृपा से किया, इसमें कहाँ कोई यूरिया पेस्टिसाइड की कमी दिख रही है। आइए मैं और दिखाता हूँ।
मैं यहाँ दर्शकों को बताना चाहूंगा, जो आप गो कृपा अमृतम की बात करें, गो कृपा अमृतम एक बैक्टीरिया का कल्चर बनाया है गोपाल भाई ने, जिसमें सौ से ज्यादा बैक्टीरिया है। इसका वीडियो हमने पहले आपको दिखाया हुआ है। उसको देसी गाय के गोबर और गोमूत्र के साथ डालने से फसलों में जबरदस्त ग्रोथ होती है, किसी भी रासायनिक खाद या पेस्टिसाइड की जरूरत नहीं पड़ती है। और खास बात यह है कि वो गो कृपा अमृतम निःशुल्क देते हैं गोपाल भाई। एक बार आप एक लीटर ले गए तो उसके बाद आपको मल्टीप्लाई करने में, हजारों लीटर बनाने में कोई दिक्कत नहीं है। उसका तरीका हमने बताया हुआ है, नीचे वीडियो में लिंक दिया हुआ है। आज ये जो बता रहे हैं कि जो हरे चारे की दिक्कत आती है किसानों को भी, उसमें नेपियर एक विकल्प बनकर उभरा, लेकिन उसकी कुछ वैरायटी ऐसी है जो नुकसान करती है, जो तरीका बताया। लंबी रिसर्च के बाद ये निकाले हैं जो वैरायटी। इस वैरायटी को आप कैसे ले सकते हैं निःशुल्क, वो भी बताएंगे। पहले और चीज देख लेते हैं।
देखिए ये नेपियर है, मैंने जो दिखाया उसी वैरायटी का हाइट हुआ हुआ है। तो ये आप कलर देखिए, कहाँ यूरिया पेस्टिसाइड डीएपी की कोई कमी दिख रही है क्या? तो बिल्कुल नहीं। हम सिर्फ नौ एकड़ के अंदर से हर रोज पांच टन चारा काट रहे, पांच हजार किलो। तो जो कोई गौशाला वाले मुझे देख रहे हैं, जो कोई किसान देख रहे हैं या पिंजरापोल वाले देख सकते हैं, तो उनको यहाँ से थोड़ी थोड़ी गांठें निःशुल्क देंगे और इस प्रकार करना आप सीखे। तो ये कल्चर से ये घास का उत्पादन बढ़ गया है, गुणवत्ता बदल गई है और गाय का स्वास्थ्य भी बदल गया है। तो बिल्कुल ये नेपियर और बाउंड्री पे मोरिंगा, ये दोनों का समन्वय करिए, गजब के परिणाम मिलेंगे। सूखा चारे का खर्चा भी चला जाएगा, गाय का स्वास्थ्य भी बदलेगा और इंपॉर्टेंट है साथ में आप जो भी थोड़ा बहुत कॉन्सेंट्रेट फीड दे रहे वो बैलेंस फॉर्म में हो। आज क्या होता है कि मोरिंगा आपने बाउंड्री पे लगा दिया, पत्ते इसके साथ में दे दिया तो मिनरल अलग से देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अदरवाइज थोड़ा थोड़ा मिनरल दिया तो आज क्या है दूसरे न्यूट्रिशन नहीं है तो उसको बैलेंस फॉर्म में होना चाहिए। और ये घास के अंदर आप देख सकते हैं कि हमने कोई ज्यादा ट्रीटमेंट नहीं करते, गौ कृपा अमृतम, गोबर और पानी, ये तीन चीज ही है और गौमूत्र बस।
देसी गाय का गोबर और गौमूत्र और पानी, ये चार चीजें डाल करके आपने इसकी अच्छी पैदावार ली है। और ये वैरायटी आपका कहना है कि देसी गाय को खाने में स्वास्थ्य प्रदान करती है, न कि नुकसान करती है।
बिल्कुल बहुत फायदा है। पिछले डेढ़ साल से ये Zero है। लंपी यहाँ पे गुजरात में बहुत प्रभाव था, लेकिन एक भी गाय माता का हमारा मृत्यु नहीं हुआ है, क्योंकि उसका पाचन अच्छा बढ़ा हुआ था, उसकी गुणवत्ता अच्छी मिली थी। तो बिल्कुल इस प्रकार रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ाना ही हमारा लक्ष्य होता है। और ये 12 महीना जब एक कंडीशन का चारा मिलता है तो गाय का रुमेन है उसके अंदर अलग अलग चारे आते हैं तो उसका रुमेन जल्दी सेट नहीं होता है, तो उसको 15 दिन मिनिमम लगता है जब कोई चारा बदलता है। तो एक ही कंडीशन का चारा एवरी डे प्रॉपर कंडीशन में मिला तो गाय का रुमेन ऑलवेज अच्छा वेदर उसको मिलेगा, तो गाय परफॉर्म अच्छे कर पाएगी।
लेकिन इसका दूसरा पहलू ये है, वैसे जानना चाहते हैं कि एक ही तरह के चारे से कोई डेफिशिएंसी तो नहीं होती, पूर्ति हो जाती है उसकी न्यूट्रिएंट्स की और बाकी पोषक तत्वों की?
देखिए, गाय का रुमेन माइक्रोफ्लोरा अंदर से भरा हुआ होता है, तो माइक्रोफ्लोरा ही खाना पचाते हैं। तो माइक्रोफ्लोरा बहुत सारी चीजें करती है। जैसे ये एक ही प्रकार का घास हम देते हैं तो काफी लोगों को ऐसा लगेगा कि भाई ये क्या होगा, तो बिल्कुल हमें कोई चिंता का विषय नहीं है और हमारी गौशाला में आकर के आप गाय माता का स्वास्थ्य दे सकते हैं। और बाकी मैंने बताया मोरिंगा या आप कॉन्सेंट्रेट फीड दे रहे हैं, उससे उसका न्यूट्रिशन बैलेंस कर सकते हैं। और जहाँ पानी भरा रहता है तो उसके लिए एक अलग वैरायटी है, जहाँ पानी भरा रहता है वहाँ नेपियर नहीं होगा, जो चावल वाली मिट्टी है, वहाँ जवारी नहीं होगी, वहाँ जिंजवा नहीं होगा, तो वहाँ पे हम लोग ने एक वैरायटी तैयार करी, वो भी हम यहाँ से थोड़ी थोड़ी निःशुल्क देते हैं, उसका भी उत्पादन अच्छा है, तो गाय का स्वास्थ्य अच्छा रहता है।
और आप डाल रहे हैं पिछले कितने दिनों से?
डेढ़ साल, वैसे तो कई साल से खिला रहे, बट डेढ़ साल से तो हमने कुछ दूसरा दिया ही नहीं है।
अच्छा, तो ये जो आप बता रहे हैं नेपियर की जो वैरायटी है, ये लगातार एक ही वैरायटी डाल रहे हैं आप और सूखा चारा भी नहीं दे रहे हैं, मतलब हरे चारे सूखे चारे का विकल्प है ये और इसी से काम चल जाता है।
बिल्कुल बहुत अच्छे से चल रहा है और हम कंटिन्यू डेढ़ साल से खिला रहे, कोई दिक्कत नहीं है। बस मैंने बताया उतना ही ध्यान रखना है, आंख बंद करके कोई भी मार्केट में से नेपियर की वैरायटी उठा के ला करके लगा दी और तीन साल के बाद पता चलेगा कि हानि हो गई, ऐसा नहीं करना। प्रॉपर ये गांठें हम निःशुल्क देंगे, अलग अलग राज्यों में से कहाँ से उपलब्ध होगी वो भी बताएंगे। और इसको नरिश करना भी गौ कृपा अमृतम से जरूरी है, ताकि इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बदलती है, उसकी गुणवत्ता बदलती है, शुगर कंटेंट बदलते हैं, तो प्रॉपर तरीके से आपने खिलाया तो निश्चिंत ही बहुत सुंदर परिणाम मिलेंगे।
तो ये अब लें कैसे, कितना लगाएं, कैसे बढ़ाएं, वो और दर्शकों को बताइए, कितनी गांठें शुरुआत करने के लिए काफ़ी है।
मैं किसानों को यहाँ से 30 से लेके 50 गांठें हम निःशुल्क देते हैं, लेकिन यहाँ पे आके लेना पड़ेगा, या फिर हम दो चार राज्यों में अभी देना शुरू किए तो वहाँ से किसान भी देंगे। और अगर कोई गौशाला है तो 250 गांठें हम फ्री देते हैं। फिर बस हमारी एक ही रिक्वेस्ट है, जैसे गौ कृपा अमृतम निःशुल्क अभियान है, वैसे ही ये गांठों का हमारा निःशुल्क अभियान होना चाहिए कि हम यहाँ से निःशुल्क देंगे, आप भी डेवलप करके दूसरे किसानों को निःशुल्क देंगे, पूरी चेन किसान किसान की मदद करेगा, ग्वाले ग्वाले की मदद करेगा और हम स्वाभिमान से खड़े होंगे।
तो दोस्तों, जैसा गोपाल भाई ने बताया कि ये नेपियर घास की वो वैरायटी है जिससे देसी गाय लगातार 12 महीने खा सकती है, सूखे चारे की ज़रूरत नहीं है। खेत में ये लगा दें और बाउंड्री पे मोरिंगा लगा देंगे और उसके पत्ते इसके साथ खिलाएंगे तो फिर आपको बाकी चारे की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी, केवल अनाज खिलाना पड़ेगा जो साइंटिस्ट बताते हैं या जो ज़रूरी होता है। तो इस तरह बहुत बड़ा खर्चा बचने वाला है, परंतु ज़रूरत इस बात की है कि इस वैरायटी की पहचान हो। इसका एक ही तरीका है कि ये निःशुल्क दे रहे हैं गोपाल जी, इन्होंने कुछ किसानों को भी लगवाया, वहाँ से भी ले सकते हैं, नंबर दिया हुआ, ज़्यादा जानकारी आप ले सकते हैं, कैसे मिलेगा, कैसे लगाना है, क्या तरीका है। जुड़े Technical Farming से। नमस्कार, जय हिंद।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।